मस्कार दोस्तों स्वागत है आपका कैक्टस इंजल अंदर में आज हम आपको दिखाने लाए हैं कि जो प्लांट्स अट्रेक्ट करते हैं हाउस फ्लाइज को यह फ्लाइज जो गंदी मक्हियां होती हैं कई बार हमने पुरानी देखते थे बड़े-बड़े इंज के प्लावर्स तो चुटे आते हैं कुछ बड़े ड्रेक्टिव रहते हैं वह आज आपको अलग सी स्पीसिज दिखाएंगे आये ले चलते हैं को सबसे पहले आपको दिखाएंगे यह हमारा एक व्लांट डिसके फ्लावर्स जो बहुत स्मॉल फ्लावर्स है दिखिए यह टाइनियस्ट फ्लावर है हमारे पास यह यह मेरे नाकुन से भी छोटा फ्लावर है है मैं ब्यूटिफुल फ्लावर्स है छोटे-छोटे जब काफी ज्यादा आते तो बड़े अट्रेक्टिव लगते हैं कि यह भी एट्रेक्टिव फ्लावर है थोड़े छोटे हैं तो कैमरा में थोड़ा लेट आ रहे हैं इसमें पर फिर भी आपको दिखाएंगे जरूर अलगी ब्यूटी अलग पैटर यह जैसे जब भरके सारे आएंगे तो आज कल इनका सीजन है अभी यह इस मौसम में यह सारे फ्लावरिंग देंगे यह लग लग तरह के हमने लगाए है मगर अभी यह देखिए यह एक ब्लूम हुआ है इसमें से कितने अट्रेक्टिव फ्लावर्स है बंच में यह इस तरीके से खिल रहे हैं तो बड़े अच्छे लगते हैं अलगी ब्यूटी है कैक्टस प्लावर्स से डिफरेंट है यह बहुत ज्यादा कोई केर भी नहीं मांगते पानी मगर जो है वो कैक्टस प्लावर्स से थोड़ लग रहे हैं कि अभी देखिए खुले नहीं है इस तरीके से बिल्कुल स्मॉल होते हैं फिर दीरे-दीरे यह साइज में आते फिर यह खुलते हैं यह सारे मैंने तक्रीबन हैंगिंग में लगा रहे हैं यह यह ही जब रीना बड़ा इट्रेक्टिव प्लांट सब्से ज्यादा फ्लावर्स वैसे मेरे पास यह प्लाट ही देता है इवन मेरे साब से सब के साथ ही देते होंगे यह सब्लावर देखिए इसका पैट्रन बटन की तरह यह बीच में फ्लावर का जो साइज बन जाता है जिससे यह स्टार भी इसको बोल देते हैं बटन फ्लावर भी बोल देते हैं बड़ा अट्रेक्टिव फ्लावर रहता है इसका यह रेड कलर का फ्लावर नीचे बड़े अट्रेक्टिव लगते हैं चोट चोटे जब ज़्यादा लगते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है यह मैंने यह सारे राउंड पॉट है यह हमारा हमने सब साइट्स पे यही प्लावर जो है सकुलेंट्स लगाए हुए है और फ्लावर दिखाते हैं आपको भी यह फिर से अलग ब्यूटी यह सारे मैंने हैंगिंग में आप देखिए हैंगिंग में बड़े अच्छे लगते हैं यह प्लावर्स हैं कि यह जी हुर्णिया प्लांसी कि फ्लावर इसके यह देखिए बल्कुल छोड़ छोटे कि इसल्फ प्लांटी बड़ा अच्छा लगता है कि आज का जो सबसे अट्रेक्टिव फ्लावर्स हैं वह यह प्लांट के स्टेपेलिया के आप देखिए यह वाली फ्लाई है जो अट्रेक्ट करती है जो पुराने पहले हम देखा करते थे गंदगी पर फ्लाई बैठती थी इसकी स्मेल भी वैसे ही रहती है जैसे किसी खुबशूरती देखिए कि फ्लावर्स कितने खुबसूरत हैं कि दो जगह पर हमारे यहां फ्लावर्स लगे हुए है मैं दोने दिखाऊंगा यह पहले देखते हैं कितने अट्रेक्टिव लग रहे हैं कि इसके साथ यह अब देखिए इसके यह कितने बड़े प्लांट के प्लावर साइज के उपर देखिए यह लाट में जाता हूं देखिए कितना अट्रेक्टिव स्मॉल फ्लावर भाइं देखने के लिए फिरसी हमें बड़ा जोड लिगाना पड़ता है कि इतना स्मॉल फ्लावर है बड़े अट्रेक्टिव फ्लावर से यह यह स्टेपेलिया इस तरीक के से बंद रहता है धीरे धीरे फिर आप देखिए कि यह यह पजीशन में आप देखिए कि इतनी बड़ी पंजड़ समयल है अभी इसकी मगरा फ्लावर इतने हमें भूलनी पड़ेगी स्टेपेलिया अलग ब्यूटी आप इसका बीच में भी मैं जाता हूं कि इसके अंदर का पैटरन देखिए कितना अट्रेक्टिव यहाँ पर यह मैरून कलर लग रहा है डाक मैरून जिसको बोल देते हैं देखिए आप देखिए इसकी ब्यूटी यह अलग अलग शेड्स में कलर्स भी अलग अलग ने लगते इनके बहुत इट्रेक्टिव प्लांट्स हैं यह बड़े ब्यूट्फुल लगते हैं और हैंगिंग में इनकी ब्यूटी कुछ अलगी रहती है तो यह मैंने आपको सकुलन्ट प्लांट्स दखाए है इन प्लांट्स में केर कुछ खास नहीं चाहिए सौयल पूरस चाहिए पानी मगर कैक्टस के जैसे कैक्टस को देते हैं उससे ज़्यादा पानी चाहिए इसको यह अभी सीजन है यह दो महिने जो यही महिना लगे रहते हैं दो पूरी चाहिए इनको पानी भी पूरा चाहिए तो इस तरीके से हम इनकी ब्यूटी और आज कल आप इसको एकदा सप्रेय भी कोई भी एंपी के कर सकते जिसमें फॉस्फरोस और पटाशियम ज्यादा हो जिससे एट्रैक्टिव फ्लावर्स दें और ज्या हुआ हुआ है